आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारे क्वेश्चन में एक प्रिज्म दिया हुआ है जिसका refractive index is 1.5 और एंगल है 75 डिग्रीज। इस इधर बोला गया कि one face is covered with liquid of refractive index ये मतलब क्या, मान लीजिए कि हमारे पास एक प्रिज्म है, ठीक है, तो प्रिज्म का एक साइड में जो है कुछ लिक्विड है और लिक्विड का refractive index भी हमें गिवन है। हमें पूछा क्या गया है, what should be the refract angle of incidence of light on the clear face of the prism for which light is just totally reflected at the liquid covered face। मतलब क्या, हमें चाहिए जो आउटपुट जो लाइन जा रहा है वो, मतलब आउटपुट रे जा रहा है वो ऐसे जा रहा है, और ये पाने के लिए हमारा लाइट कितने एंगल पे हमें इंसिडेंट करना होगा। मतलब क्या, अगर हम लोग हम लोगों का आइडियल जो हमें रिक्वायर्ड है लाइट वो ऐसे जाएगा, पहले रिफ्लेक्ट होगा क्लियर सरफेस पे, फिर अंदर रिफ्रैक्ट होके ये ऐसे ऑन दिस सरफेस, मतलब एक क्रिटिकल रिफ्लेक्शन होके निकल जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हमें निकालना क्या है, ये एंगल आई वन, ठीक है। तो हम लोग पहले सारे एंगल्स को लेबल कर देते हैं। ये आई वन है तो ये आर वन हुआ, ये हो गया आर टू, और ये 90 डिग्री इज आवर आई टू, ठीक है। और हमारा एंगल ऑफ प्रिज्म कितना गिवन है, 75 डिग्रीज, और दोनों का refractive index गिवन है, इसका है 1.5 और इसका है थ्री रूट टू ओवर फोर। अभी हम लोग पहले क्या करते हैं, पहले इस केस में देखते हैं क्या सिचुएशन है, ठीक है। तो हमें, हमें गिवन क्या है, हम लोग स्नेल्स लॉ लगाएँगे तो हमें क्या मिलेगा, mu of glass times sine R two is equal to mu of water times sine I two. अब आई टू इज 90 डिग्री, मतलब इसका, इसका साइन आई टू का वैल्यू क्या हुआ, 1। तो sine of R two is mu of water upon mu of glass, ठीक है। म्यू ऑफ वाटर कितना गिवन है, या फिर म्यू ऑफ लिक्विड, इसको हम लोग वाटर मान लेते हैं, but mu of the liquid क्या है, यह है थ्री रूट टू ओवर फोर, और ग्लास का कितना है, थ्री अपॉन टू, ठीक है।
तो इसको हम लोग इवेल्युएट करेंगे तो हमें मिल रहा है वन अपॉन रूट टू। इसका मतलब क्या, हमारा R2 का वैल्यू इज 45 डिग्रीज। अगर R2 का वैल्यू 45 डिग्रीज है तो R1 का वैल्यू क्या होगा? हमें पता है कोई भी प्रिज्म में R1 plus R2 is equal to angle of prism होता है। हमें R2 मालूम है, एंगल ऑफ प्रिज्म मालूम है, तो R1 मिल जाएगा। R1 is A minus R2, तो ये क्या हुआ 75 डिग्रीज माइनस 45 डिग्रीज, तो हमारा R1 का वैल्यू है 30 डिग्री। अभी हम लोग एक और बड़ी स्नेल्स लॉ लगाएंगे, कौन से जगह पे? इस जगह पे, ठीक है। तो इस केस में हमें क्या पता है, म्यू ऑफ एयर मतलब 1 sine I one is equal to mu of glass times sine R one, ठीक है। तो हमें निकालना क्या है, आई वन, तो sine of I one is equal to mu of glass कितना गिवन है, 1.5, मतलब थ्री अपॉन टू अपॉन क्या है, साइन थर्टी डिग्रीज, मतलब क्या three upon two into half, तो थ्री फोर्थ, मतलब आई वन का वैल्यू क्या होगा, आई वन का वैल्यू होगा sine inverse of three fourth, ठीक है ना। तो इसको हम लोग इवेल्युएट करेंगे तो हमें आई वन का वैल्यू मिलता है 48.6 डिग्रीज। तो ये है हो गया हमारा आंसर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।